देश को दुश्मनों से नहीं, देश को दुश्मनों से नहीं, गद्दारों से खतरा है। देश को दुश्मनों से नहीं, गद्दारों से खतरा है। और खजानों को चोरों से नहीं, पहरेदारों से खतरा है। धर्म तो सुख शांति की जिंदगी जानता है, लेकिन आज धर्म को नास्तिकों से नहीं, झूठे आस्तिकों से खतरा है। आज धर्म को हमने इतना दिखावा बना दिया, धर्म को इतना कठिन बना दिया, धर्म को ऐसा बना दिया, बोझ की तरह बना दिया कि लोग धर्म से भागने लगे। धर्म तो वो आनंद था कि जहाँ जाकर लोग तृप्त हो जाते थे, जहाँ जाकर जिंदगी की शुरुआत सुंदर करते थे। मनुष्य जीवन में धर्म के बिना कुछ नहीं। धर्म करत संसार सुख, धर्म करत निर्वाण, और धर्म पंथ साधे बिना नर तिर्यंच समान। धर्म से शुरुआत होगी तो काम और अर्थ भी पुरुषार्थ बन जाते हैं। आपने देखा हो, काम यदि विवाह पद्धति आपकी संस्कार पूर्वक होती तो समाज और सरकार मान्यता देती है और उसकी संतति भी अच्छी चलती है। आपने देखा यदि धन भी आप न्यायपूर्वक कमाते हैं तो उसकी संपत्ति अच्छी जगह लगती है और आपको सम्मान मिलता है, आप श्रीमंत कहलाते हैं। लेकिन आप धन बेईमानी से कमा लें तो ना आप भोग पाते हैं, ना आपके बच्चे भोग पाते हैं। और इसका प्रत्यक्ष प्रमाण आप देखते हैं, आतंकवादी, नक्सलवादी जितने बेईमान लोग हैं, धन तो इकट्ठा कर लेते हैं, लेकिन धन इनको सुख नहीं दे पाता है। इनका धन इन्हें शांति की ज़िंदगी नहीं देता है, इनका धन इनकी औलादों को बरकत नहीं देता है, क्योंकि पुण्य की जड़ पाताल और पाप की जड़ अस्पताल। कहते भी हैं कि धर्म से जीवन की वो शुरुआत होती है। समंत भद्र स्वामी कहते हैं कि धर्म तो शाश्वत सुख दिलाता है। धर्म वो है जो हमें उस जगह पहुंचाता है जहां आज तक हम गए नहीं, और एक बार चले जाते तो वापस आना नहीं होता। क्या रखा है इन दौलते जहान में, क्या रखा है इन दौलते जहान में, क्या रखा है इन पक्के मकान में। जहाँ रखा है वहाँ तो जाता नहीं, जो एक बार चला गया वो वापस आता नहीं। धर्म किसी बाहरी प्रतिक्रिया का नाम नहीं है। धर्म कोई पूजन पाठ कर लेना, सुबह से डिब्बी ले आना, कलश डाल देना, अरे कलश तो ढले ही हुए थे, भगवान पे जल चढ़ाई हुआ था, नदियों पे भी था। लेकिन आप जब तक मन को पवित्र नहीं करते हैं तब तक भगवान के अभिषेक से आप पवित्र नहीं होंगे। धर्म का मतलब ये नहीं है कि आप सारी क्रियाएं करो गलत और मंदिर में आकर ठीक हो जाओ।
धर्म तो वो है जब आपकी गलत क्रियाओं को सही कर देता है। एक ही भाव में कहा है, कल्याण मंदिर में कहा है, और तो और ईर्यापथ भक्ति में कहा है कि मैंने जन्म जन्मांतर में कोई पुण्य किए हो तो मुझे तुम्हारे चरण का सानिध्य देना, और अभी एक दो दिन को नहीं देना, जब तक मुझे निर्वाण की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक आपके चरण मेरे हृदय में रहें और मेरा हृदय आपके चरणों में रहे। आपको पता है जब आपके हृदय में परमात्मा होगा तो आप पाप कैसे कर पाओगे? क्योंकि कोई अच्छा व्यक्ति बैठा हो उसके सामने आप गलत क्रियाएं नहीं करते हैं। क्या कहते वो बैठा उनके सामने कैसे कह दूं? और जब तीन लोक के नाथ घट घट में विराजमान है, तुम स्वयं उस चेतना को लेकर बैठे हो जिस चेतना को तुम परमात्मा बना सकते हो। लोग कहते हैं हमें मोक्ष चाहिए, हमने कहा मोक्ष चाहिए तो शुरुआत आज और अभी से कर दो। हर कृत्य तुम्हारे पूजा हो जाए, हर क्रिया तुम्हारी माला फेरना हो जाए, ध्यान हो जाए, आराधना हो जाए, क्योंकि ध्यान जहाँ होता है वहाँ पाप नहीं आ पाता है। आप विवेक से जागरण में करो तो चोरी भी चोरी नहीं लगती है, होती नहीं चोरी। क्योंकि रावण को जब सीता नहीं मिली तो उसने एक ही बात कही कि मैं क्या करूं, ये मेरे बस में नहीं होती है। और मंदोदरी ने कहा तुम राम का रूप बना लो। उन्होंने कहा राम का रूप बनाता हूँ तो मेरे ऐसे कुत्सित भाव नहीं होते हैं, मैं नहीं सोच पाता हूँ कि राम का रूप बनाता ही हूँ, मुझे विवेक जाग जाता है। आप भी ध्यान रखना, आपके अंदर जिस दिन ऐसा विवेक जाग जाए कि किसके लिए ये पांच पाप करना, किसके लिए झूठ बेईमानी करना, क्योंकि मैंने धर्म को पाने के लिए, आत्मोत्थान के लिए ये जीवन पाया है, इसलिए मेरी वाणी निकले तो शास्त्रों के अनुसार निकले, मेरे कदम बढ़े तो आगम के अनुसार बढ़े। क्योंकि हर को जन्म तो बहुत लोगों को मिलता है, लेकिन जीवन को धन्य बनाने का मौका किसी को नहीं मिलता है। हम अपने जीवन को महाजीवन की तरफ ले जाएं। लोग बेकार की बातों में लगे रहते हैं, पदों के लिए देखो कैसे लोग एक दूसरे की निंदा चुगली करते रहते हैं। आपने चुनावों के टाइम देखा, सब प्रतिपक्षी एक दूसरे की बुराइयां करते हैं, अपने पोस्टर अपने कामों को छपाते हैं, दूसरों के छिपाते हैं। जबकि हमारे आचार्यों ने कहा कि ऐसा करते हो तो तुम्हें नीच गोत्र का बंध होता है। यदि तुम अपनी प्रशंसा और दूसरों की निंदा करते हो तो नीच गोत्र का बंध होता है, और अपनी निंदा करने लगो, अपनी विराधना, अपनी गर्हा करने लगो, तो वास्तव में तुम इसी जन्म में सार्थक हो जाओगे, तुम्हारे अंदर की सारी गंदगी निकल जाएगी। जितना समय तुम निंदा चुगली और आलोचना में गुजारते हो, इतनी शक्ति, इतनी ऊर्जा अपने लिए लगा लेते, तुम आज इसी वक्त तुम्हारा कल्याण हो जाता।
लेकिन नहीं, पूरा समय हम दूसरों में लगा देते हैं। जैसे लगता है दूसरों के लिए तुम नौकर बन के आए हो। अरे किसी की गंदगी तुम साफ मत किया करो। गंदगी साफ कौन करता है, गंदगी में कौन मुंह मारता है, आपने देखा होगा। उस जानवर का तुम नाम भी नहीं लेना चाहते हो, और तुम जगत में आकर परमात्मा बनने की क्षमता लेकर आए थे और उस जानवर बन के चले जाते हो। अरे तुम कुंवर होने के आए थे, तुम सुअर होकर क्यों चले जाते हो? जगत की गंदगी इकट्ठी करके जाते हो। गंदगी इकट्ठी करके नहीं जाओ, गुलाब भी है, गंदगी भी है। तुम क्या देखते हो, क्या लेने आए थे, क्या लेकर जाते हो, ये देखो। इसलिए यही कहूँगी कि जिंदगी में गुलाब चुनना, अपनी ऊर्जा को कांटों के बीच रहते हुए विकसित करने की कोशिश करना, और जहाँ रहो वहाँ गुलाब की तरह खुशबू फैलाना, गुलाब की तरह खिलते हुए चेहरे रखना। क्योंकि मुस्कुराता हुआ चेहरा बच्चे का पिता को अच्छा लगता है, और अंदर से कोई मुस्कुराता हो, अंदर से प्रफुल्लता हो, अंदर से प्रसन्न भाव हो, तो परमात्मा की पसंद बन जाता है। तुम यहाँ लोगों की पसंद तो बन जाते हो, कैमरे के सामने झूठे ही, ही करने लगते हो, भगवान को पीठ हो जाए कैमरे को पीठ नहीं करते हो। लेकिन वास्तव में अपने आप में देखा करो कि मेरा चरित्र कैसा है, मैं दूसरों की निंदा कर रहा हूँ, अपने अंदर कितनी गलतियाँ भरी हैं। हम जो गलतियाँ, जो पाप हमने किए हैं, उनको कभी हम छुपाते हैं, अपने आप से देखेंगे तो घृणा होने लगेगी अपने आप से। कौन सा ऐसा पाप है जो हमने मन से नहीं किया है? तन से भले सरकार और समाज के डर से नहीं करते हैं। स्वयंभू में समंतभद्र स्वामी जी कहते हैं कि वास्तव में संसार के डर से तो कोई पाप क्रियाएं ऐसी प्रवृत्ति नहीं करता है, लेकिन वो धन्य है जो कि पाप के डर से, पतन के डर से दिन और रात जागते रहते हैं। कोई ऐसा काम नहीं करते जिससे पतन हो। और तुम सोते भी हो तो तुम्हें व्यापार के सपने आते हैं, धर्म के सपने नहीं आते हैं। तुमने आज तक मुनि महाराज बन गए, माता जी बन गए, ऐसा सपना नहीं देखा होगा। बड़े व्यापारी बन गए, कहीं ऊपर से गिर गए, कहीं एक्सीडेंट हो गया, कहीं घर में डाका पड़ गया, ये सब देखा है। तुम जिंदगी में डाका डाल रहे हो, अपने आप को पतन की ओर ले जा रहे हो। तुम्हें ये वो वाहन मिला है, मनुष्य जन्म की देह मिली है, जिससे चाहो तो मोक्ष तक जाओ, चाहो तो नरकों तक ले जाओ। एक आदमी ने साइकिल खरीदी और साइकिल वाले ने गारंटी दी कि तीन साल तक कोई खराबी नहीं होगी इसमें। वो तो दूसरे दिन पहुंच गया, बोला साइकिल खराब है।
बोला का क्या खराब हो गया? बोले तुमने कहा था टूट फूट नहीं होगी, तो बोला इसमें तो कुछ नहीं टूटा हुआ है। बोले कैसे नहीं, इससे ही मेरी टांग टूट गई, इससे मेरा हाथ टूट गया, तुमने कहा था टूट फूट नहीं होगी। उसने कहा मैंने सही कहा था, तुम्हें चलाना आती होगी तब तो टूट फूट नहीं होगी। साइकिल ने नहीं तोड़ा, तुम्हारी असावधानी ने तोड़ा तुम्हारे हाथ पैरों को। हमारी हालत भी यही है। बोलते हैं माला से कुछ नहीं होता है, हम इतने सालों से पूजा कर रहे, कुछ नहीं हुआ। कर्म दहन विधान किया तब कुछ नहीं हुआ, हमने समोसरण विधान किया तो कुछ नहीं हुआ। हमने कही समोसरण में ध्यान रखना, संभावनाएं होती वो समोसरण होता है। तुम आज तक समोसरण में गए कहाँ? तुम मंदिर के अंदर ही नहीं गए। मन के अंदर चले जाओ तो मंदिर में सार्थक हो जाएगा जाना। तुम आज तक अपने मन में नहीं गए। अपने मन में झांक लेते तो दुनिया को दोष देना बंद कर देते। अपने मन में तुम झांको कि कौन सा पाप, कौन सा अनाचार। अपने पाप किसी दूसरों को बता दो तो वो तुम्हें पास में ना बैठने दे। अपने पापों को तुम अपने पर्चे पे लिख लो तो तुम पागल हो जाओ कि हमारा मन इतना गंदा है। कभी लेखा जोखा दुनिया का करते हो, खाते वही मिलाते हो, अपने विचारों का भी मिलाया करो। वह दुनिया की दौलत का हिसाब किताब मिलाते हो, दौलत को बढ़ाते हो, अपने भावों को भी बढ़ाया करो, अपने भावों को पुण्य की तरफ बढ़ाया करो। और पुण्य भी बेड़ी है, यदि चंदन की लकड़ी जलाती है तो बेशरम की लकड़ी भी जलाती है। यदि सोने की बेड़ी हो वो भी भारी होती है, वो भी बांध लेती है, लोहे की बेड़ी भी बांध लेती है। लेकिन जब तक तुम्हें ऐसा मौका नहीं आया कि बंधनों से मुक्त हो, तो कम से कम लोहे की बेड़ियों से तो मुक्त हो जाना। लोहे की बेड़ियां पड़ती हैं तो बदनामी होती है, और सोने की बेड़ियां पड़ती हैं तो बादशाहत आती है। लोग तुम्हें शाबाशी देते, वाह इतना सोना है। तो कम से कम जब तक तुम शुद्ध आत्मा को नहीं पा सको, जब तक तुम शुद्ध आत्मा को नहीं पा सको, तब तक कोशिश करना कि तुम अशुभ को छोड़ो और शुभ में लगो। तुम धर्मात्मा बनो, पुण्यात्मा बनो, पवित्रात्मा बनो, लेकिन पापात्मा मत बनो, दुरात्मा मत बनो। बनना है तो पुण्यात्मा, परमात्मा, धर्मात्मा ये सब बनो और एक दिन जगत पूज्य हो जाओगे। तुम चाहते हो कि यश कीर्ति तुम्हें मिले? बहुत अच्छी बात कही है कि यश कीर्ति और संपत्ति तो तीनों तुम्हारे छत्र बनकर तुम्हारे ऊपर है परमात्मा। और कीर्ति और सच पूछो आज तक कीर्ति कुंवारी है, संपत्ति कुंवारी है, क्योंकि संपत्ति जिसे चाहती है, तीर्थंकर को, वीतरागी को वो चाहते नहीं। समोसरण में अधर ऊपर विराजमान होते हैं, स्वर्ण कमल बिछ जाते हैं, संपत्ति कहती है सती हो जाऊंगी, तो संपत्ति को छोड़कर ऊपर चलते हैं, क्योंकि कीर्ति और संपत्ति जिसको चाहती है वो सिर्फ वीतरागी देव को चाहती है और वो उसे नहीं चाहते हैं। आज तक कुंवारी है, मांगने से कभी भीख मिलती नहीं, घर घर झोली फैलाने से क्या फ़ायदा। तुम मांगना मत, बस मांगना बंद कर दो, तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। हम परमात्मा के दरबार में जन्म जन्म से जो हमने जोड़ा है उसे छोड़ने के लिए आते हैं और कुछ मांगने नहीं आते हैं। हम भिखारी नहीं, हम बादशाह होने आते हैं, हम सम्राट होने आते हैं, हम तीन लोक के सम्राट से रिश्ता बनाने के लिए आते हैं, बिगाड़ने को नहीं आते हैं। तो बनाने की सोचिए, बिगाड़ने की नहीं, उठाने की सोचिए, गिराने की नहीं। यदि बनाना है तो जीवन में अच्छे विचारों का नक्शा बनाओ, बुरे विचारों का नहीं। आपके अच्छे विचार ऊर्ध्वगामी ले जाएंगे, आपके अच्छे विचार आपको जगत पूज्य या सम्मान दिला देंगे, बाद में स्वर्ग दिला देंगे। और स्वर्ग ही और सम्मान नहीं चाहिए हमें, तो वो सिद्ध गति चाहिए, जिसके बाद दुखों का क्षय हो जाता है, कर्मों का क्षय हो जाता है, बाधाओं का क्षय हो जाता है और सुगति का गमन होता है, समाधि मरण होता है, बोधि की प्राप्ति होती है। आप सबका जीवन मंगलमय बने, आपके जीवन में सुख संपत्ति आए और आपका जीवन बहुत शांत और आनंदमय हो। मेरा यही शुभाशीष।